गाइस मुझे काफ़ी comment एक ही टाइप का देखने को लगातार मिल रहा था, जैसे रेहान सोरो, इनका कहना है कि सर मैं कैसे पता लगाऊं कि मेरी मादा Khargosh Pregnant hai या नहीं। और user H Y nine K P seven, इनका कहना है कि खरगोश बाय कर ली है तो कैसे जाने कि प्रेग्नेंट है या नहीं। और सत्ता, इनका कहना है खरगोश का कैसे पता लगाएं प्रेग्नेंट है या नहीं। तो गाइस आज हम लोग इस वीडियो में यही सब कुछ कम्प्लीटली देखने और जानने वाले हैं कि अगर आपको लगता है कि आपकी मादा Khargosh Pregnant hai या नहीं, ये इस बात की जानकारी करनी है। और आपको लगता है कि आपकी मादा Khargosh Pregnant hai बट आपको क्लियर नहीं हो रहा है, तो इस वीडियो में हम लोग यही सब कुछ जानने वाले हैं कि कैसे क्लियर होगा। और गाइज वीडियो को आप लोग पूरा जरूर देखें, वरना आपको आधी अधूरी जानकारी मिल जाने की वजह से बार बार आप लोग मुझे comment भी करते हैं और आपको सब कुछ क्लियर भी नहीं हो पाता है। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आर के मौर्य और आप देख रहे हैं R K pet rabbit and animals. दोस्तों आप सभी का हमारे YouTube चैनल पर मेरे दिल से हार्दिक स्वागत है। गाइस वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मेरा आप सभी से एक छोटा सा रिक्वेस्ट है कि अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं या पहली बार विजिट कर रहे हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में बेल आइकन प्रेस करके ऑल पर कर लीजिए, जिससे हमारे वीडियो की हर अपडेट आपको सबसे पहले मिलती रहे। क्योंकि गाइस मैं रैबिट से रिलेटेड वीडियोज ही बनाता हूँ और आपको हमेशा यहाँ रैबिट के बारे में कुछ ना कुछ नई जानकारी देखने और सीखने को जरूर मिलेगी। तो चलिए गाइस ज़्यादा बातें ना करते हुए सीधा मेन मुद्दे पर आते हैं और आज की वीडियो शुरू करते हैं। गाइस आज हम लोग इस वीडियो में रैबिट के ऐसे चार से पांच लक्षणों के बारे में जानेंगे जिससे आपको पता चल सकता है कि आपकी मादा Khargosh Pregnant hai या नहीं। तो आइए नंबर वाइज फटाफट उन लक्षणों को जान लेते हैं। नंबर वन, बहुत ज़्यादा सोते रहने। गाइस कभी कभी जब मादा Khargosh Pregnant हो जाती है तब वो बहुत ज़्यादा सोती रहती है, तब आपको समझ जाना है कि आपकी मादा Khargosh Pregnant hai, क्योंकि वो जरा सा उछल कूद करने के बाद थक जाती है और तुरंत पैर लंबे करके सोने लगती है। ये रैबिट के प्रेग्नेंट होने का पहला लक्षण है। तो आइए फटाफट दूसरे लक्षण की बात कर लेते हैं। जब रैबिट अपना खाना पीना पहले से ज़्यादा कर दे, यानी कहने का मतलब है कि मादा खरगोश पहले जितना खाती थी अगर खाना उससे ज़्यादा खा रही है, यानी उससे डबल खा रही है, तब भी आपको समझ जाना है कि आपकी मादा Khargosh Pregnant हो चुकी है। और इस कंडीशन में आपको हमेशा उसका खान पान पर ज़्यादा ध्यान देना है, ना कि कोई कमी या घटोतरी करनी है, बल्कि उसके खाने पीने की चीज़ों में ही बढ़ोतरी कर देनी है आपको। नंबर थ्री, गोद में उठाने पर काटने पर। गाय जब तक मादा Khargosh Pregnant नहीं होती है और अगर अपने रैबिट आनर से बॉन्ड होती है तब गोद पर उठाने पर वो इजीली आ जाती है। बट अगर आपकी मादा Khargosh Pregnant हो जाती है तब अगर आप उसे गोद में उठाने की कोशिश करते हैं तो इस कंडीशन में वो आपको काटने को दौड़ती है, घुर-घुर की आवाज़ें निकाल कर आपको वहाँ से भगाना चाहती है और वो शांति खोजती है, तब भी इस कंडीशन में आपको समझ जाना है कि आपकी मादा Khargosh Pregnant hai. और अगर आप इस कंडीशन में आप उसे गोद में उठाने की कोशिश करेंगे तब वो आपको बाइट भी कर सकती है। बाकी आप खुद ही समझदार हैं। नंबर फोर, वजन करके। गाइस जब आप अपनी मादा खरगोश का मीटिंग करवा देते हैं तब उसके बाद से आप एक बार उसका वजन कर लीजिए कि वो कितने किलोग्राम है। उसके बाद जब पंद्रह से बीस या पच्चीस दिन का हो जाए तब आप फिर से वेट करें। अगर उसका वजन तेजी के साथ बढ़ रहा है तब आपको समझ जाना है कि आपकी मादा Khargosh Pregnant hai और आप अपने Pregnant Rabbit का अच्छे तरीके से देखभाल भी करें। और गाइस ये सब बातें मैं कई वीडियो में पहले भी बता चुका हूँ, लेकिन जो नई रैबिट लवर भाई बहन है जिनको इन सब बातों की अभी जानकारी नहीं है, ये वीडियो उनके लिए काफ़ी खास है। और गाइस मैं आप सभी रैबिट लवर भाई बहन के लिए, चाहे वो नए हो या पुराने, जो टिक बताने जा रहा हूँ ये सबसे आसान और बढ़िया है। इससे आपके रैबिट को किसी प्रकार का रिस्क या खतरा भी नहीं है। कहने का मतलब है कि अगर आपको अपनी मादा खरगोश का प्रेगनेंसी चेक करना है तो आप सिर्फ और सिर्फ तीस से बत्तीस दिन का वेट कर लीजिए, आपका सारा डाउट और सब कुछ हंड्रेड परसेंट क्लियर हो जाएगा, क्योंकि एक मादा खरगोश का प्रेगनेंसी पीरियड तीस से बत्तीस दिन का ही होता है। और अगर आप तीस से बत्तीस दिन वेट कर लेते हैं तो इतने समय में अगर वो प्रेग्नेंट रहेगी तो बच्चों को डिलीवर कर देगी, और अगर प्रेग्नेंट नहीं रहेगी तब बच्चों को डिलीवर नहीं करेगी। फिर आपको समझ जाना है कि वो प्रेग्नेंट ही नहीं है और आपको फिर से उसका मीटिंग करवाना है। और गाइस, रैबिट का प्रेगनेंसी कैसे टेस्ट किया जाता है या Khargosh Pregnant hai या नहीं, कैसे चेक करें, इस टॉपिक पर मेरे चैनल पर कई वीडियोज हैं जिसमें मैंने अलग अलग तरीके और नुस्खे बताए हुए हैं। आप जाकर देख लीजिए, आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी, क्योंकि मैं एक ही चीज़ एक वीडियो में बहुत ज़्यादा नहीं बता पाऊंगा, वरना वीडियो काफ़ी लंबा चौड़ा हो जाएगा, फिर लोगों को दिक्कत होने लगता है। और गाइस, वीडियो पसंद आने पर लाइक एवं चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। और रैबिट से रिलेटेड अगर आपका कोई भी डाउट हो तो आप मुझे मेरे इंस्टाग्राम पर मैसेज करें, जिससे मैं आपको देर सवेर रिप्लाई देने की, आपकी हेल्प करने की पूरी कोशिश करूंगा। तो चलिए गाइस, मिलते हैं खरगोश से संबंधित किसी और नई वीडियो में खरगोश की किसी और नई समस्या पर चर्चा करते हुए। तब तक के लिए जय हिंद।